So hey guys welcome back to another cricket 24 my career mode episode number four जहां पे आज हम लोग खेलेंगे सूरत के सामने क्लब थ्री डे का मैच। और हाँ, लास्ट एपिसोड आपने नहीं देखा है तो वो देख लेना, उसके बाद ये एपिसोड देखना। तो चलो स्टार्ट करते हैं मैच को। बाय द वे गाइस, मैंने लाइक गोल रखा है इस वीडियो का ट्वेंटी लाइक्स का, तो लाइक गोल हो जाएगा तो मैं हंड्रेड परसेंट जल्दी से जल्दी नया एपिसोड लाऊंगा। ओके, तो फाइनली हमारा कैप्टन एक टॉस जीत चुका है। लास्ट एपिसोड में तो तीन बैक टू बैक टॉस हारा था, बट यहाँ पे चौथी मैच में टॉस जीत के पहली बैटिंग चुनी है। तो चलो सीधा चलते हैं हमारी बैटिंग पे। सो गाइस, बहुत ही अच्छी सिचुएशन के बाद में हमारी बैटिंग आई है। स्कोर कार्ड मैं आपको दिखा देता हूँ, 125 पे तीन विकेट गिरने के बाद में भाई टॉप ऑर्डर तो हमारा काफ़ी अच्छा खेला। सो लेट्स सी भाई, फर्स्ट बॉल खेलेंगे हम लोग जैन का। क्या ही करूँ भाई, मतलब पहली बॉल पे आउट हो गया मैं यार। ये डिफेंस मैंने किया था, मतलब कुछ भी भाई डिफेंस भी नहीं हम लोग कर पा रहे ये गेम में भाई। यार पहली इनिंग पे ही इतनी ख़राब स्टार्टिंग हुई है, क्या ही बोले। अभी हमारी बॉलिंग की पारी है, मोरे सामने खेल रहे हैं, तो पहली बॉल में फुल लेंथ की एक इन स्विंग रखूँगा। नाइस बॉल भाई, फर्स्ट बॉल तो काफ़ी अच्छा डाला। सो गाइस, बैटिंग में कुछ ना हो पाया तो बॉलिंग अच्छी करने की ट्राई करेंगे, एक दो विकेट मिल जाए तो थोड़ा अच्छा रहेगा। सो गाइस, सूरत का भी स्कोर इतना खास नहीं बना है, 81 पे 5 विकेट है उसकी। नाइस बॉल ब्रो, थोड़ा सा और अंदर आ जाए तो पक्का विकेट है भाई। अभी तक हम लोग इन स्विंग और आउट स्विंग ही करते रहे, तो एक ऑफ कटर बॉल डाल के देखते हैं। ओके, बच गया भाई, नाइस बॉल ब्रो। लास्ट वाली बॉल मैंने ऑफ कटर डाली थी, तो एक लेग कटर डालते हैं, लेट्स सी. ओके भाई, ऑफ कटर और लेग कटर में अच्छा डाल रहा हूँ। एक और ऑफ कटर बॉल। ओके, नहीं पट पा रहे भाई, मैं समझ गया भाई, इनको आउट करना है तो ऑफ कटर और लेग कटर डालते रहो, ये पक्का आउट होंगे। चलो भाई, इस बार तो पक्का आउट होना चाहिए, काफ़ी अच्छी बॉलिंग कर रहा हूँ मैं। नहीं यार, थोड़ा ज़्यादा बाहर हो गया। गाइज हम लोग साइड चेंज करके एक बार ट्राई करते हैं भाई कैसी बॉलिंग होती है। ओके, नहीं यार, इस बार तो चौका मार दिया भाई, पहले वाली साइड ही अच्छी थी भाई। एक क्रॉस सीम यॉर्कर डाल के देखते हैं। ओके, ब्लॉक कॉल में यॉर्कर था भाई। सो गाइज, अभी हमारा सेकंड स्पेल सीधा मिल चुका है फोर्टी थर्ड ओवर पे। पहला स्पेल हमने काफ़ी अच्छा डाला था, ये काफ़ी इकोनॉमिकल डाला था भाई। ये मोरे तो बहुत ही स्लो खेल रहा है, थर्टी फाइव रन पे ही है, ओनली सेवेंटी सेवन बॉल पे। और लो भाई, स्लो खेल रहा था तो आउट भी कर दिया मैंने सेवेंटी एट बॉल पे। क्या ही शानदार यॉर्कर थी, मैंने ये स्लोअर यॉर्कर डाली थी, सीधा स्टंप में जाके लगी, क्या बात है। चलो भाई, बैटिंग में तो इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं हुआ, पर बॉलिंग में तो एक विकेट मिल गई है। एक और यॉर्कर, एक और आउटसाइड एज, बट इस बार बच गया। सेक का कॉन्फिडेंस मीटर ग्रीन में है, तो इनको आउट करना होगा मैं जल्दी से जल्दी, बाकी ये अच्छा खेल जाएगा। अबे रन आउट नहीं हुआ भाई, पहुंच गया डाइव लगा के।
भाई वाह भाई क्या कैप्टनशिप है। मैंने बाद में दो ओवर काफ़ी अच्छी डाली थी सेकंड स्पेल में, पर बाद में तो मैं बॉलिंग ही नहीं दी। तो अभी पारी है बैटिंग की भाई, लेट्स सी हम लोग बैटिंग अच्छी कर पाते हैं कि नहीं सेकंड इनिंग पे, क्योंकि फर्स्ट इनिंग में तो हम लोग डिफेंस करते आउट हुए थे। पहली पारी में हम लोग पहली बॉल पे ही आउट हुए थे, पर फिर भी हमारा कॉन्फिडेंस मीटर हाई है, वो अच्छी बात है। यहाँ पे पुल शॉट खेल के इजी सिंगल। ये जैन का कॉन्फिडेंस मीटर तो बहुत ही लो है, तो इनके सामने हम लोग थोड़ा चांस ले सकते हैं। वेल इस बॉल पे डबल ही मिलेगा। ये जैन की आखिरी बॉल एंड सिंगल मिलेगा। वाओ नाइस, सिंगल मिल गया हमें। एक जैन गया तो दूसरा जैन आ चुका है और दूसरी पारी में भी वो आउट कर गया भाई। इससे अच्छी तो मैं डिफेंस कैसे करूँ, मतलब कुछ भी भाई, इतनी अच्छी डिफेंस थी फिर भी आउट कर गया। ये बॉलर बहुत ही तगड़ा है भाई, डिफेंस भी नहीं करने दे रहा है मुझे तो। भाई यार टेस्ट मैच में तो हमारी बैटिंग बहुत ही ख़राब हुई। बॉलिंग अच्छी करने की अभी हम लोग ट्राई करेंगे। बहुत ही नई बॉल पे हमें बॉलिंग दी है। एक फुल लेंथ की इन स्विंग रखेंगे हम लोग जावद के सामने और nice fielding. By the way guys हमने बैटिंग में तो कुछ भी नहीं किया, फिर भी हमारी लीड काफ़ी अच्छी हो चुकी है। 371 रन का टारगेट है इनको। चलो भाई अभी हम लोग आफ्टर टच को थोड़ा सा अंदर लाएंगे, अभी ट्राई करेंगे आउटसाइड एज लगे और आउट हो जाए। वेल इस बॉल पे बच गया। चलो अभी तक मैंने सारी बॉल इन स्विंग रखी थी, तो एक बॉल हम लोग आउट स्विंग डाल के देखते हैं। ओके कैच होने वाला था भाई, बच गया ये। एक और आउट स्विंग भाई, लास्ट बॉल पे थोड़ा चांस बना था तो एक और आउट स्विंग रखेंगे। इजी चौका भाई, आउट स्विंग को समझ लिया इस बार। भाई जावत को कुछ भी हो जाए हमें आउट करना है। वेल एक और बार बच गया भाई। लेट्स सी भाई, नई बॉल से हम लोग लेग कटर डालते हैं, कितनी मदद मिलती है वो हम लोग देखेंगे। यार कुछ इतनी ज़्यादा तो मदद नहीं मिली, सिंगल मिल गया ऊपर से। सो गाइस हमारा स्पेल की हमें चौथी ओवर भी मिल चुकी है। अभी तक मैंने अच्छी बॉलिंग की है बाय द वे, पर चौथी ओवर की पहली बॉल पे चौका मार दिया फ्लिक खेल के। चलो भाई पहले स्पेल का पांचवा ओवर भी मिल चुका है। कैप्टन हमारा काफ़ी अच्छा है भाई, उससे हमें थोड़ी दोस्ती बनानी पड़ेगी ताकि और ओवर हमें मिले। ओवर द विकेट से तो कुछ ना हो पाया तो राउंड द विकेट आना पड़ा, पर चौका, एच का चौका भाई जावद को नसीब उसके साथ में। चलो भाई कोई बात नहीं, काफ़ी अच्छी बॉल थी। एक और बार हम लोग ट्राई करेंगे आउट करने का। ओ भाई वो थोड़ा तेज़ खेल रहा है अभी मेरे सामने, तो थोड़े संभल के बॉलिंग करनी होगी। एज और विकेट, लेट्स गो फाइनली भाई जावद को आउट कर दिया। लास्ट टाइम ये जड़ा था तब चौका मिला था, बट इस बार भाई काफ़ी अच्छा स्लिप का कैच और हमें विकेट मिल गई। क्या बात है भाई, रिप्ले भी देख लो, अच्छा अंदर आया था, मारने को गए पर एज अड़के सीधा फील्डर के हाथ में। जावद गोन 26 रन पे। सो गाइज अभी मोरे आ चुका है बैटिंग करने के लिए। पहली बॉल इनके सामने भी हम लोग इन स्विंग ही रखेंगे। वेल काफ़ी अंदर आई, वेल बॉल। सो गाइज मुझे तो लग रहा है कि मैच तो हम ही जीतेंगे क्योंकि इनकी 66 पे 4 विकेट चली गई है।
ओके नाइस बॉल भाई, ड्राइव खिलाना है इनको तो भी विकेट मिलेगी हमें। सो गाइस स्टार्टिंग में तो हमने बहुत ही अच्छी बॉलिंग की थी, बट अभी सीधा फोर्टी थर्ड ओवर पे हमें बॉलिंग मिल चुकी है। देखते हैं भाई वन थर्टी टू पे सात विकेट तो इनकी गिर चुकी है, तो विकेट लेना इतना डिफिकल्ट नहीं रहेगा। वेल पहली बॉल काफ़ी अच्छी डाली। एक और बार हम लोग वही बॉल डालने वाले हैं, पर बॉल की गति को नॉर्मल रखेंगे। नाइस भाई, इस बार अच्छे से डिफेंस किया ये जैन ने। चलो भाई ये लेफ्टी के सामने बॉलिंग करने में मज़ा आएगा हमें। लेट्स सी भाई, फर्स्ट बॉल आउट स्विंग। भाई ये कुछ ज़्यादा ही आउट स्विंग नहीं हो गई? तुझे तो मैं ही आउट करने वाला हूँ, कुछ भी हो जाए। ओहो well ball bro, well ball. एक और बार हम लोग ट्राई करेंगे। चल भाई जैन अभी तो आउट हो जा प्लीज़ मेरे भाई। ओ भाई बहुत ज़्यादा बाउंस है इस विकेट पे। ओके गाइस, तो बाद में हमें बॉलिंग ही नहीं मिली और फाइनली हम लोग अभी मैच भी जीत गए। पर इस मैच का प्लेयर ऑफ द मैच बना है जैन, जो हमें दो बार आउट कर गया। फिर भी हम लोग बहुत ही बड़े मार्जिन से मैच जीत चुके हैं दो सौ बाईस रन के साथ में। तो चलो टेस्ट मैच तो हमारे लिए बहुत ही ख़राब गया, तो अभी हम लोग सीधा चलेंगे टी ट्वेंटी मैच में। भाई सूरत के सामने ही टी ट्वेंटी मैच है, तो भाई ये मैच भी हम लोग जीतने की ट्राई करेंगे, पर उससे भी ज़्यादा हम लोग हमारी परफॉर्मेंस अच्छी करने की भी ट्राई करने वाले हैं। Well Bhavnagar won the toss and elected to bowl first. तो देखते हैं हमारा कैप्टन हमें कब बॉलिंग देगा। वाह भाई, तो दसवें ओवर पे हमारी बॉलिंग भी मिल चुकी है। लेट्स सी भाई, फर्स्ट बॉल फुल लेंथ की बॉल रखेंगे और आउट स्विंगर। लेट्स सी भाई, ओके फर्स्ट बॉल तो काफ़ी अच्छी डाली टी ट्वेंटी मैच में। भाई खुर्शीद और खालिद खेल रहे हैं अभी। यार एज लग के चौका भाई, नसीब यार। सो गाइस पहले ओवर की आखिरी बॉल, अभी तक तो हमने बहुत ही अच्छी बॉलिंग की है। लेट्स सी, एज लगा है एंड एक और चौका मिल जाएगा भाई यार, दो चौके मिले इनको एज के। भाई हम पे विश्वास रखा हमारे कैप्टन ने, हमें सेकंड ओवर भी मिल गया। वेल देख लो भाई क्या ही शानदार बॉल डाली। चलो भाई लास्ट वाली बॉल फुल लेंथ की थी, तो ये वाली बॉल यॉर्कर आएगी। कैच इट. अबे यार फील्डर से थोड़ी आगे गिरी। ओके कैच, वहाँ पे फील्डर कैच पकड़ ले भाई, पकड़ ले। रिप्ले देखो भाई, रिप्ले देखो, ये कैच था कि नहीं आप ही बताओ मुझे। वो फील्डर पहुंच भी गया पर क्या किया फील्डर। वाह ब्रो, मतलब भाई तू क्या मेरा कॉम्पिटिटर है, कैच क्यों नहीं पकड़ा भाई यार, क्या ही बोले हम लोग। भाई यार लास्ट वाली बॉल इतनी अच्छी डाली फिर भी हमें विकेट नहीं मिली। सो सेकेंड ओवर की ये आखिरी बॉल एंड इस बार तो भाई नहीं पकड़ेगा भाई, ये पकड़ता ही नहीं है। ओके गाइस, तो अभी हमें दूसरा स्पेल भी मिल चुका है सिक्सटीन्थ ओवर पे। पहले दो ओवर हमने काफ़ी अच्छे डाले हैं, काफ़ी मौके भी बनाए, बट यहाँ पे तो पहली बॉल पे छक्का मार दिया। वाह ब्रो, चलो भाई कोई बात नहीं, पहली बॉल पे चलता है भाई, दूसरी बॉल पे तो विकेट मिलनी चाहिए। नाइस बॉल, इजी भाई, एक और बीट भाई, क्या ही बॉलिंग चल रही है हमारी। पहली बॉल पे छक्का खाया था पर उसके बाद में अच्छी बॉलिंग।
वेल आउट है क्या? नहीं यार ये आउट नहीं है। सो गाइज अभी सेवनटीन ओवर के बाद में सीधा लास्ट ओवर पे हमें बॉलिंग मिली है, तो विकेट का चांस भी है हमारे पास में। लेट्स सी भाई, जैन है भाई, जैन को तो हमें आउट करना होगा। ओके नाइस बॉल ब्रो।
रखेंगे।
चलो भाई सेकेंड बॉल बाउंसर रखेंगे। वाह ब्रो अच्छा पुल खेल दिया पर सिंगल।
तीस
भाई खुर्शीद तो बहुत ही अच्छा खेल रहा है, थर्टी सेवन बॉल पे फिफ्टी रन पे। कैच पकड़ना भाई, इस बार तो पकड़ लेना। नहीं पकड़ रहे यार, ये कैच ही नहीं पकड़ रहे, चौका।
बीस
सो गाइस बीसवें ओवर की आखिरी बॉल यॉर्कर रखी है। ओके लाइस फाइनली भाई एक विकेट तो मिली, हमने इतनी अच्छी बॉलिंग की पर विकेट ही नहीं मिल रही थी, पर फाइनली यॉर्कर डाल के विकेट ली है मैंने। ये एपिसोड में दोनों ही विकेट यॉर्कर से आई है मेरी।
भाई
चलो भाई टी ट्वेंटी मैच में बॉलिंग तो काफ़ी अच्छी हुई, तो अभी बैटिंग की भी पारी है। और ये भाई स्पिनर आ गया हमारे सामने, इजी भाई। इस बार तो मैंने बैक फुट में खेला पर सिंगल ही मिला, पर अच्छी टाइमिंग हुई थी भाई। पावर प्ले चल रहा है पर एटीन पे तीन विकेट चली गई है। बट ये क्या ही कड़क कट शॉट के साथ में पहला चौका इस एपिसोड का। वाह ब्रो कट तो भाई मैं बहुत ही अच्छा खेलता हूँ भाई। मैं इसका ही वेट कर रहा था, ये जैन का। हमें लास्ट दो बारी में दो बार आउट कर चुका है, तो अभी तो इनका बदला लेना पड़ेगा। कुछ भी भाई इतना अच्छा शॉट था फिर भी यार क्या ही बोले, ये जैन हमें तीसरी बार आउट कर गया। क्या ही बॉलिंग कर रहा है भाई ये जैन को खेलना बहुत डिफिकल्ट है। टेस्ट मैच तो हम लोग जीते थे पर सूरत ये टी ट्वेंटी मैच जीत गया। जैन यार क्या ही शानदार बॉलिंग कर रहा है हमारे सामने, तो इसमें भी वो तीन विकेट ले चुका है। तो चलो अभी सीधा चलते हैं वनडे मैच में। सो गाइस अभी हमारा चंद्रपुर के सामने वनडे मैच है। लास्ट टाइम हमने चंद्रपुर के सामने बैटिंग की थी तब बहुत ही अच्छे रन बनाए थे। देखते हैं भाई इस बार कैसे रन बना पाते हैं हम लोग। वेल हमारा कैप्टन ने टॉस जीत के बैटिंग ही चुनी है। ओके तो भाई हमारी पंद्रह ओवर के बाद में फाइनली बैटिंग आ चुकी है। इस मैच में तो हमें थोड़ी अच्छी बैटिंग करनी होगी ताकि हमारा टोटल भी अच्छा बने। वेल फ्लिक खेल के सिंगल मिल गया भाई, डबल मिल सकता है क्या? वाह ब्रो मिस फील्डिंग के चलते डबल भी मिल गया। ओके भाई तीन बॉल पे मैं चार रन पे पहुंच चुका हूँ। एक और अच्छा फ्लिक शॉट। ये फ्लिक शॉट भाई देखने में तो हमें बहुत अच्छा लगता है, क्या ही शानदार फ्लिक शॉट खेलता है ये भाई। ये देखो भाई ये फ्लिक शॉट कितना सुंदर लगता है। चलो भाई चंद्रा आ चुका है अभी बॉलिंग करने के लिए। लास्ट टाइम तो भाई हम लोग खेले थे इनके सामने तो बहुत ही पीटा था। देखते हैं भाई। ओके नाइस सिंगल मिल गया। बाय द वे गाइस ये वीडियो के लिए मैंने ट्वेंटी लाइक्स का लाइक गोल रखा है, तो अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो कर देना। वेल भाई लाइक का बोलते ही चौका मार दिया भाई, आइडल की टाइमिंग हुई थी पर क्या ही शानदार शॉट था। सो गाइस वन ट्वेंटी सिक्स पे चार विकेट है, उसमें से ओरची थी दो विकेट ले चुका है। शॉट है ब्रो भाई आज के दिन का तो ये मेरा फेवरेट शॉट है, मेरे लिए तो ये शॉट ऑफ द डे है। क्या ही शानदार शॉट खेला यहाँ पे, ओनली दिशा दिखाई और चौका पाया। रिप्ले में भी आप देख लो।
वाह फील्डर कौन है ये भाई, महा तो बीच में आ गया। भाई गोपाल तो बहुत ही स्लो खेल रहे हैं, पर हम लोग स्लो नहीं खेलने वाले हैं भाई। हमारी ओर से जितनी ट्राई हो सके उतनी ट्राई हम लोग खेलेंगे तेज़ खेलने की। ट्वेंटी फिफ्थ ओवर चल रही है और अर्चित एक और बार आ गया और नाइस फुल टॉस डाली और क्या ही तगड़ा straight down the ground shot और चौका। देख लो भाई रिप्ले, क्या ही शानदार शॉट था यहाँ पे, सचिन तेंदुलकर के जैसा ही। भाई फील्ड देख के तो ऐसा लग रहा है कि एक और वही आ सकती है। देख लो भाई एक बार फिर से वही बॉल डाली, बट इस बार सीधा फील्डर के हाथ में, पर ये शॉट काफ़ी अच्छा था। सो गाइस अभी हमारा कॉन्फिडेंस मीटर भी ग्रीन हो चुका है, तो अच्छा रहेगा हमारे लिए। शॉट देख लो भाई, ग्रीन होने का ये फ़ायदा है कॉन्फिडेंस मीटर थोड़ा से गैप में भी अच्छी तरीके से शॉट जाते हैं। काफ़ी अच्छा कट शॉट है और एक और चौका। भाई कट शॉट तो मैं बहुत ही तगड़ा खेलता हूँ, तो भाई वहाँ पे एक दो फील्डर रखने के ही। देख लो भाई इस बार भी मैंने गैप में कट शॉट खेला है, पर इस बार तो डबल ही मिलेगा। वेल चौका मिल गया, वाओ मिस फील्डिंग के चलते चौका मिल गया। 41 रन पे मैं पहुंच गया अभी। तो अब दिन आ चुका है अभी फाइनली पहला ओवर डालने के लिए, और आते ही स्वागत किया है मैंने चौके के साथ में। कितने रन पे पहुंचा भाई? 48 रन पे, 38 बॉल पे। वाह ब्रो, ओडीआई तो हमारे लिए काफ़ी अच्छा जाता हुआ। ओडीआई नहीं वनडे, क्या ही कट खेल रहा हूँ मैं तो। ओह थोड़ा लेट हो गया था मैं, रन आउट नहीं प्लीज़। मिस फील्डिंग कुछ ज़्यादा ही कर रहे हैं ये लोग। चलो भाई चौथी बॉल पे हमारी एक और बार स्ट्राइक आ चुकी है। देखते हैं भाई एक रन ही चाहिए हमें 50 में, और चौका मार के 50 बना ली। वाह ब्रो, क्लासिकल स्ट्रेट ड्राइव के साथ में 50 बना ली 40 बॉल पे। 132 की स्ट्राइक रेट से मैं खेला हूँ। वनडे मैच तो बहुत ही अच्छा गया हमारे लिए। पाँच मैच के बाद में हमारी पहली 50 आई। जमाल की यहाँ पे आखिरी बॉल है। वैसे ये एक किलोमीटर भाग के आया है, बट भाई क्या फ़ायदा भाई, इतनी तगड़ी कवर ड्राइव लगी है कि मतलब एक किलोमीटर भाग के आने का क्या ही फ़ायदा हुआ। 59 रन पे मैं कवर ड्राइव के साथ में पहुँच गया अभी। ओके भाई गोपाल अभी 49 रन पे पहुंच चुका है। नाइस भाई, वो भी काफ़ी अच्छा खेल रहा है। तो अभी मैं सिंगल लेके उनको स्ट्राइक दूंगा। वेल नाइस, इजी सिंगल और उनको स्ट्राइक मिल चुकी है। देखते हैं भाई इस बॉल पे वो 50 बना पाता है कि नहीं। चलो भाई 50 बना ले प्लीज़। ओ वेल शॉट है ब्रो, नीचे फील्डर है। ओ भाई ये क्या हुआ? वाह ब्रो, गोपाल का काफ़ी अच्छा लक है। शायद से हमने तीन रन भाग लिए हैं और उसकी 50 भी हो चुकी है 59 बॉल पे। Well batting bro Sai Gopal. चलो लेट्स गो. गोपाल को देख के मैंने भी थोड़ा रिस्क लिया और पहला छक्का इस एपिसोड का भी और ये मैच का भी। नाइस शॉट ब्रो, पैरों में बॉल डाल दी तो मैंने सोचा क्यों ना हम लोग मारे, क्योंकि वहाँ पे कोई फील्डर भी नहीं था। चलो भाई एक और बार हम लोग वहाँ पे मार सकते हैं। ओके मार दिया है, दोनों के बीच में से चौका। इस बार छक्का नहीं मिला पर चौका मिल गया।
Okay bro, shot of the day, क्या शॉट था भाई, रिप्ले देखना बनता है इसका। मेरे लिए तो यही शॉट ऑफ द डे है, देख लो भाई। ऑलमोस्ट मैं वाइड लाइन से भी बाहर चला गया था और एबी डिविलियर्स जैसा शॉट खेल दिया और ऊपर से छः रन भी हमें मिले। भाई महातो को मैंने इस ओवर पे बहुत ही पेला है। एक और पैरों में बॉल, बट इस बार नीचे फील्डर नहीं रोक पाएगा। एक और चौका। भाई कितने रन आए, दो छक्के और दो चौके, तो बीस रन आए इस ओवर पे। चालीस ओवर भी हो गए भाई, वहाँ पे तो मेरा ध्यान ही नहीं गया। चंद्रा आ चुका है अभी और इजी कट खेल के एक और चौका। कट का तो मैं मास्टर हूँ ब्रो, कट वाली बॉल तो प्लीज़ अब मुझे मत देना, बाकी चौके ही पड़ेंगे आपको। भाई मेरी और गोपाल के बीच में बहुत अच्छी पार्टनरशिप हुई है, वो भी अभी सिक्सटी वन रन पे पहुंच गया है। ओके कट वाली बॉल डाली यार, इस बार थोड़ी सी टाइमिंग ख़राब हुई है तो चौका मिल जाएगा भाई। आउटफील्ड बहुत फास्ट है, मिल गया। और ऊपर से मिस फील्ड भी की। 95 रन पे मैं पहुंच गया भाई, 99 रन पे हूँ मैं। शॉट है ब्रो, कट शॉट खेल के सिंगल के साथ में हंड्रेड हो चुका है मेरा वनडे मैच में। पाँच मैच के बाद में एक हंड्रेड आया है भाई। लास्ट एपिसोड तो बहुत ख़राब गया था, पर ये एपिसोड अच्छा गया। सिक्सटी सेवन बॉल पे हंड्रेड बनाया, दोनों छक्के मैंने लेग साइड में मारे। वाह ब्रो, गोपाल भी आउट हो गया अभी। तो अभी मैं भी अटैकिंग ही खेलूँगा क्योंकि भाई मेरा हंड्रेड तो हो चुका है ऑलरेडी। लेट्स सी चौका भाई, मुझे लग रहा था एक टाइम के लिए कि मैं आउट हूँ, पर चौका मार दिया। ओके खेल दिया है मैंने। वहाँ पे फील्डर है, पर वो फील्डर दर्शक बन के रह जाएगा और दर्शक बनेंगे फील्डर। career mode की स्टार्टिंग में मैं पावरफुल शॉट नहीं खेल पा रहा था, पर अभी तो मैं खेल पा रहा हूँ तो भाई अच्छा है, थोड़ा इम्प्रूवमेंट तो आया है। वेल, इस बार आउट यार, पॉइंट के ऊपर से मैं मारने को मैंने दूसरी बार देखा पर आउट हो गया यहाँ पे। कोई बात नहीं भाई, काफ़ी अच्छी इनिंग खेल के गया मैं। सेवेंटी बॉल पे एक सौ दस रन बनाए मैंने, तीन छक्के मारे और चौदह चौके मारे। क्या बात है। गुरजीत आएगा हमारे बाद में, पर हम लोग देखने तो नहीं वाले हैं, हम लोग स्किप करेंगे। ओके तो भाई अभी हमारी बॉलिंग की भी पारी है। हंड्रेड तो बना लिया पर काम ख़त्म नहीं हुआ है, हमें विकेट भी लेनी है ऐसी बॉलिंग करके। वाह ब्रो, कैच इट। वाह क्या विकेट थी भाई, प्रॉपर टेस्ट मैच वाली विकेट थी ये तो। इसका मैं रिप्ले दिखाऊंगा, अगर गेम वालों ने सही रिप्ले नहीं दिखाया तो, पर सही रिप्ले दिखा दिया। देख लो भाई, दूसरी स्लिप मैंने लगाई थी और वहाँ पे ही कैच गया। सो गाइस पहले ओवर की आखिरी बॉल, अभी तक मैंने पाँच बॉल पे ओनली दो रन ही दिए हैं। लेट्स सी, ओहो क्या बात है भाई, एक और फुल लेंथ की इन स्विंगर पर इस बार स्पीड थोड़ी सी कम, वेल थोड़ा ज़्यादा स्विंग हुआ इस बार। भाई दो ओवर इतने अच्छे डाले तो ओवर क्यों काटे मेरे भाई। सीधा हमें सेवनटीन्थ ओवर पे बॉलिंग मिल चुकी है। मार्सडेन और किशोर अभी तक खेल रहे हैं। Okay well ball bro, Kishore 48 run पे है तो भाई आउट करना है इनको हमें।
बच गया यार। गाइस लोअर यॉर्कर डाल के देखते हैं क्योंकि ये शॉट मारने को जा रहा है। कैच भाई, फील्डर नीचे पकड़ लेना, बाहर निकल गया भाई, कैच पकड़ के बाहर निकल गया। क्या बात है यार, नसीब इसके साथ में है भाई। ये फील्डर को मेरे साथ में क्या दुश्मनी है मुझे कुछ पता नहीं चल रहा है। ये दूसरी बार ऐसा किया है, बाहर निकल गया कैच पकड़ के।
भाई।
नाइस, इस बार तो कैच हो जाना प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। इस बार तो ट्राई ही नहीं किया।
पंद्रह।
ये वाली बॉल खेल के दिखा तो मैं मान जाऊंगा, नहीं खेल पाएगा। मैंने बोला था ना भाई ये मेरी स्पेशल बॉल है। देख लो भाई, अगर ऐसी बॉलिंग करता रहूँ तो और भी हमें मज़ा आएगा। चंद्रा यार जल्दी आउट हो जाना भाई, तेरा कॉन्फिडेंस मीटर तो रेड है, तो आउट क्यों नहीं हो रहा है तू? लेट्स गो भाई, पाँच ओवर हमने काफ़ी अच्छे डाले थे। और मैन ऑफ द मैच मुझे क्यों नहीं दिया यार? मैंने हंड्रेड भी बनाया था और एक विकेट भी ली थी। गोपाल को मैन ऑफ द मैच दिया है भाई। आपके हिसाब से कौन मैन ऑफ द मैच होना चाहिए था वो आप मुझे बताना। गोपाल ने वैसे चार विकेट भी लिए और सिक्सटी सिक्स रन भी मारे थे। भाई द वे बैटिंग में मेरा सबसे पहला नाम है भाई। वनडे मैच तो काफ़ी अच्छा गया मेरे लिए। सो यप, मैं अभी इस वीडियो को एंड करूंगा क्योंकि एपिसोड बहुत ही लंबा हो जाएगा।
वर्ल्ड।
ऑलरेडी डेढ़ घंटा तो हो चुका है मैं ये शूट कर रहा हूँ उसका। सो यप भाई, तीन में से हमने दो मैच जीते हैं शायद से ये एपिसोड में। हाँ भाई, टेस्ट मैच एक जीता था और वनडे जीता है। तो टी ट्वेंटी हम लोग हार गए थे, पर कोई बात नहीं, अच्छा एपिसोड गया ये मेरे लिए। सो यप भाई, मिलेंगे आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।